बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड, मैं मोहम्मद बिलाल अंसारी और आप देख रहे हैं आपका अपना YouTube channel Bilal Ansari food secret. अल्लाह बरकत दे आपके खानों में, आपके रिस्क में, आपके जायकों में। तो मेरे प्यारे प्यारे दोस्तों, आज की वीडियो बहुत ही इंटरेस्टिंग होने वाली है, क्योंकि मैंने आपको पहले वीडियो दी थी सेवियाँ बनाने की, तो अक्सर दोस्तों ने कमेंट्स किए थे कि आप हमें Nimko बनाने की भी रेसिपी दें। तो दोस्तों, मशीन हमारे पास पड़ी हुई थी, तो आज हम उसी पे Nimko बनाने की रेसिपी देखते हैं। Nimko बनाने के लिए हमें किन चीज़ों की ज़रूरत होगी, इसके हमने बहुत ही अच्छा सा एक बाउल लिया, बाउल के अंदर हम छन्नी रखी है, क्योंकि इसके अंदर हम ऐड करेंगे बेसन और मैदा। और दोस्तों, एक चीज़ का ख्याल रखें, जब भी आप बेसन या मैदा दोनों में से कोई भी आप इस्तेमाल करते हैं, इसको छान के इस्तेमाल कीजिए करिए, क्योंकि इसके अंदर बहुत सारे किस्म की इंग्रेडिएंट होते हैं जो कि हमने इसको अलग करना होता है। तो हम अपने बेसन को अच्छे से छान लेते हैं, इसकी गुठलियाँ अलग कर लेंगे। चले, हमारा बेसन जो कि छान लिया गया है, आप देख लें कितने प्यारे तरीके से खूबसूरत अंदाज से हमने इसको छान लिया है, जो कि कोई भी छान सकता है। तो दोस्तों, इसके अंदर हम ऐड करेंगे तकरीबन वन टीस्पून नमक एंड टू टीस्पून नमक। जी हाँ दोस्तों, इसमें दो चम्मच आएगा नमक का, और इसके साथ ही मेरे पास वन टीस्पून हाफ के इसके अंदर टाटरी भी मैं ऐड करूँगा, ताकि इसको एक क्रंची फ्लेवर आए। इसके साथ मैं एक किलो इसमें बेसन के साथ एक किलो ही मैदा ऐड करूँगा। हम मैदे को अच्छे से बिल्कुल छान लेंगे। तो हमारे हमारा हमारे रेसिपी के अंदर इसको ज़रूर ऐड करेंगे। हमारे बेसन अच्छे से छान गया और इसके साथ ही बेस मैदा छान रहे हैं। तो दोस्तों, अगर आप हमारे चैनल, हमारी इस वीडियो पे, हमारे चैनल पे फर्स्ट टाइम आए हैं, अभी तक आप लोगों ने हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया, तो सबसे पहले सब्सक्राइब करें हमारे चैनल को और साथ ही बेल के आइकॉन को प्रेस करें ताकि आपको मिले हमारी हर आने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन सबसे पहले। तो दोस्तों, हमारा जो मैदा तैयार हो चुका है, ये मेरे पास तकरीबन वन एक चम्मच ज़ीरा है। इसको हाथों की मदद से अच्छे से हम इसको फैलाएंगे मसल के, ताकि इसका जो जितना भी इसके अंदर इंग्रेडिएंट वो एक्टिव हो सके। ये मेरे पास तकरीबन एक चम्मच हल्दी है, इसको भी हम इसमें ऐड करेंगे। एक चम्मच मेरे पास रेड मिर्च है, सुर्ख मिर्च है, लाल मिर्च है, इसको हम ऐड करेंगे। बहुत ही प्यारा फ्लेवर आएगा, बहुत ही मज़ेदार बनने वाली हैं। तो आपने हमारी वीडियो को कहीं से भी स्किप नहीं करना। तकरीबन एक गिलास के करीब इसमें हम नीम गर्म पानी ऐड करेंगे ताकि इसकी जो डो है बिल्कुल परफेक्ट बने। और जब हम मशीन में डालें इसको, मटेरियल को सवैयाँ बनाने के लिए, तो हमारा सवैयाँ टूटेंगे नहीं दोस्तों, इसलिए क्योंकि इसके अंदर बेसन इस्तेमाल किया गया है। बेसन चुका जाता है इस तरह वो हार्ड नहीं होता, नरम होता है। तो इसलिए इसमें हमने मैदा का भी ऐड किया है ताकि जो हमारी सवैयाँ हैं वो टूटेंगे नहीं। तो परफेक्ट साइज़ के हम इसके पेड़े बना लेंगे। उससे पहले अगर अभी तक आप लोग हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब करें, हमारी वीडियो को पसंद करें तो लाइक भी करें और कोशिश करें हमारी वीडियो को दोस्तों तक शेयर करें। तो दोस्तों ये हमारे पास मशीन है जो कि मैं आपको लास्ट वीडियो में भी दिखा चुका हूँ, जब हमने सवैयाँ बनाई थी, ये वही मशीन है। इसी के अंदर हम इसको बनाएंगे बेसन की सवैयाँ। और फिर इसमें फ़र्क सिर्फ इतना होगा कि उसको हमने वैसे पकाना है और इसको हमने फ्राई करना है। तो ऐसे हमने बेसन की जो लगा दिया है, जो कि हमारा छल्ला है, लच्छा है सॉरी, वो बिल्कुल तैयार हो रहा है। हम इसको प्लेट की मदद पे बिल्कुल निकाल लेंगे ताकि इसको जब फ्राई करने का वक्त है तो हमें प्रॉब्लम नहीं हो। माशाल्लाह से हमारा जो सवैयों का लच्छा है बहुत ही प्यारे अंदाज से, बहुत ही परफेक्ट शेप से निकल रहा है। माशाल्लाह से हमारी जो प्लेट है बिल्कुल फुल होने को है। चले जी, इसको खुश्क करने के बाद दोस्तों हमारी जो सवैयाँ हैं वो बिल्कुल तैयार हो चुकी हैं। हमने इसको अलग निकाल लिया। अब हम इसकी करेंगे, इसको फ्राई करेंगे। ये हमारा लच्छा जो तैयार हुआ था माशाल्लाह से कितना ही खूबसूरत है। एक फ्राई करने के लिए हमने घी लिया, घी को हम मीडियम आंच पे गर्म करेंगे। तो हमारा जो घी गर्म हो चुका है, अब इसमें हम बारी बारी इसको ऐड करेंगे, उसको पलटे जाएंगे ताकि जो हमारी सवैयाँ वो जलेंगे नहीं। इसका कुदरती कलर होता है, बिल्कुल बहुत ही प्यारा, तकरीबन दो मिनट में आ जाएगा ये। माशाल्लाह से देख रहे हैं आपको इसके जो फ्राइंग के दौरान जो उसका कलर आ रहा है गोल्डन ब्राउन सा, बिल्कुल बहुत तेज़ अंदाज में आ चुका है। तो दोस्तों ये थी आज की वीडियो, उम्मीद करते हैं आपको पसंद आई होगी। अगर आपके माइंड में कोई भी सवाल है तो आप हमें कमेंट्स बॉक्स में इसमें बारे में पूछ सकते हैं। और इसके साथ दोस्तों आप लोगों से एक रिक्वेस्ट करनी थी, वो ये कि आपने हमारा चैनल तो सब्सक्राइब किया ही, अगर वीडियो को पसंद करते हैं आप हमारी वीडियो को लाइक ज़रूर कीजिए करें, इसको शेयर कीजिए करें, और कोई भी आपके माइंड में सवाल हो तो आप हमें कमेंट्स ज़रूर कीजिए करें। मिलते हैं एक नई वीडियो में, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।